नमस्कार, अब हम पढ़ेंगे कि एरोमेटिक कंपाउंड्स के बारे में। एरोमेटिक कंपाउंड्स के बारे में क्या पढ़ना है और मेनली अपने JEE वगैरह के सिलेबस में क्या है, Benzene, कि हाउ टू प्रिपेयर Benzene, यानी एरोमेटिक कंपाउंड में अपन Benzene वगैरह कैसे बनाएंगे, एक तो अपन ये पढ़ेंगे। दूसरा अपन ये पढ़ेंगे कि इस Benzene की रिएक्शंस कैसे होती है। तो फर्स्ट तो है हमारा preparation of benzene, how to prepare benzene and other aromatic compounds, ठीक है। और पढ़ने के पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि हम जिसको बना रहे हैं वो उसका फिजिकल अपीयरेंस कैसा है। तो जो बोर्ड पे बना है ये फिजिकल अपीयरेंस ऑफ Benzene है। Benzene लिक्विड है, ये है हमारा Benzene. इसको इस तरीके से हम स्टोर करते हैं। तो वन बाय वन पढ़ते हैं। तो जब आप पढ़ोगे तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है, आपको साथ ही साथ नोट्स बनाने हैं, आपको परफेक्ट नोट्स बनाने हैं। जितने आप अच्छे से नोट्स बनाओगे, उसको रिवाइज करोगे, उतनी अच्छी आप organic chemistry सीख पाओगे। तो मेरे साथ आपको नोट्स भी बनाने हैं। तो शुरू करते हैं प्रिपरेशन ऑफ Benzene. तो प्रिपरेशन ऑफ Benzene में अपन फर्स्ट रिएक्शन करेंगे। फर्स्ट मेथड क्या है, फ्रॉम एल्काइन। एल्काइन से कैसे हम Benzene बना सकते हैं, ठीक है ना। तो एल्काइन से कैसे Benzene बनाते हैं, थ्री मोल ऑफ एसिटिलीन, इसको पास करना है आपको रेड हॉट आयरन ट्यूब से। कुछ जगह कॉपर ट्यूब भी लिखा रहता है, मेनली आयरन ट्यूब, और हीट करना है 873 केल्विन पे। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारा Benzene. तो फर्स्ट आप नोट्स में लिखो फ्रॉम एल्काइन, और इसमें भी आप लिख सकते हो ट्राइमराइजेशन। ट्राइमराइजेशन क्यों लिख रहे हैं कि थ्री मोल ऑफ एल्काइन को पास करना है आयरन ट्यूब से 873 केल्विन पे, तो वो कन्वर्ट हो जाएगा Benzene में, ठीक है। अब इसका मैकेनिज्म कैसे होगा, यह है हमारा एसिटिलीन, इसको जब अपन हीट करेंगे तो पेरिसाइक्लिक मैकेनिज्म यानी साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनेगी। कैसे होगा, ये जो पाई बॉन्ड है इसने यहां सिग्मा बनाया इस कार्बन कार्बन के बीच में, इस पाई बॉन्ड ने यहां सिग्मा बनाया इस कार्बन कार्बन के बीच में, इस पाई बॉन्ड ने यहां सिग्मा बनाया इस कार्बन कार्बन के बीच में। तो क्या बना देखो, ये ट्रिपल बॉन्ड की जगह डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, तो इससे बन गया हमारा Benzene, ठीक है। ये एलिफेटिक टू एरोमेटिक जा रहे हैं हम, ठीक है। इसको आप नोट कर लो, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। अब इसी में मुझे बताओ, आपने नोट कर लिया होगा, what is the product if three mole of propyne, ये JeeAdvanced में आ चुका है, passes through iron tube, red hot iron tube, यानी अब हम इथाइन की जगह पे प्रोपाइन यूज कर रहे हैं। तो सेम मैकेनिज्म को आप यूज करो, वीडियो पॉज करो, प्रोडक्ट सोचो, फिर देखो आप, ठीक है। तो सेम मैकेनिज्म से जब आप प्रोसीड करोगे तो क्या बनेगा, हमने क्या किया है, एल्काइन का एच हटा के मिथाइल लगा दिया है, तो यहां बन जाएगा मिथाइल मिथाइल मिथाइल, यानी 135 tri methyl benzene which is also known as mesitylene, तो मेसिटिलीन बन जाएगा। तो ये हो गया हमारा प्रिपरेशन 1। अब हम लोग पढ़ेंगे सेकंड प्रिपरेशन, वो हम कैसे बनाएंगे फ्रॉम एल्केन। एल्केन से कैसे बनाने हैं, इसको एरोमेटाइजेशन भी बोलते हैं अपन। तो इसमें करना क्या है, नॉर्मल हेक्सेन, नॉर्मल हेक्सेन को C R two O three L two O three से हीट करना है, तो ये बन जाएगा हमारा Benzene. ठीक है, अब आपको ये सोचना है, इसका मैकेनिज्म इतना क्लियर नहीं है, बस आप ध्यान रखो कि ये हेक्सेन से Benzene बनेगा, रिमेनिंग एच टू बन जाएगा। ठीक है ना। What is the product if hexane is replaced by heptane? Same reaction अगर हम हेप्टेन से करें, ठीक है ना, तो हेप्टेन में कितने कार्बन है, 7, तो 6 कार्बन का तो आप Benzene बना लो और रिमेनिंग उसके आइसोमर, यानी एक मिथाइल, यानी ये क्या बन गया हमारा टॉलिन। ठीक है, what is the product when normal octane react with C R two O three L two O three and heat? तो ऑक्टेन मतलब 8 कार्बन है, तो 6 में तो आप बना लो Benzene. अब रिमेनिंग 2 कार्बन से क्या क्या बन सकते हैं, आप ऑर्थो बना सकते हो, ऑर्थोजाइलिन, या 2 कार्बन से आप मेटाजाइलिन बना सकते हो, या 2 कार्बन से आप पैराजाइलिन बना सकते हो। एक और प्रोडक्ट बना सकते हो आप, वो लास्ट वाला प्रोडक्ट और क्या बनेगा बताओ, सोचो थोड़ा, फिर आगे देखो कि ऑर्थोजाइलिन, मेटाजाइलिन, पैराजाइलिन और एक हम बना सकते हैं इथाइल Benzene, यानी ये तो बन गए हमारे जाइलिन्स और फिर इथाइल Benzene. ये रिएक्शन भी क्यों फेमस है, क्योंकि इसमें हम एलिफेटिक कंपाउंड को किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं, एरोमेटिक के अंदर। तो ये हो गया हमारा मेथड ऑफ प्रिपरेशन 2। चलिए अब हम करते हैं method of preparation of benzene 3, third method करते हैं। थर्ड वाला आपको कैसे बनाना है, फिनॉल। फिनॉल में आप यूज करो zinc dust, rough surface of zinc, zinc dust, heat. तो इससे क्या होगा, एक रिडॉक्स रिएक्शन होगी, ये बनेगा Benzene और साथ में क्या बनेगा ZnO। इस पे मैंने गाना भी बनाया है, वो आप लिंक में जाके प्रिपरेशन ऑफ Benzene का गाना भी आप सुन सकते हो। तो ये थर्ड प्रिपरेशन हो गया फ्रॉम फिनॉल। फोर्थ प्रिपरेशन है हमारा फ्रॉम बीडीसी। बीडीसी क्या है हमारा, B for benzene, diazonium और क्लोराइड। आपकी राइटिंग स्लो हो तो कोई बात नहीं, आप उसको वीडियो पॉज करके फिर लिख लो।
ये है हमारा बीडीसी, Benzene डायजोनियम क्लोराइड। इसमें क्या यूज करते हैं, इसमें यूज करते हैं एच थ्री पी ओ टू, या फिर एक फेमस एक्सेप्शन है वह यूज करते हैं इथेनॉल। ये भी JeeAdvanced में आया हुआ है। तो आप H three P O two ethanol use करोगे तो ये बन जाएगा Benzene प्लस एन टू इवॉल्व हो जाएगा साथ में। मैकेनिज्म कैसे होता है मैं आपको आइडिया दे देता हूं। ये जो एच थ्री पी ओ टू है ना, ये एच थ्री पी ओ टू का स्ट्रक्चर है। तो ये क्या करेगा, यहां से पी डबल बॉन्ड ओ बनाएगा। तो यहां से क्या निकला, एच माइनस, एच माइनस ने अटैक किया, एन टू निकल गया। तो पीओ बॉन्ड बनना, एच माइनस का अटैक करना, एन टू निकलना, ये हो गया हमारा मैकेनिज्म इसका। और अगर आप इथेनॉल यूज करते हो तो इथेनॉल में भी क्या होगा, यहां से सी डबल बॉन्ड ओ बनेगा और एच माइनस का अटैक, यानी इथेनॉल वाले केस में साइड प्रोडक्ट क्या बनेगा, एसिटल्डिहाइड। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन है इथेनॉल का, इसको आप बढ़िया से याद रखो। नेक्स्ट प्रिपरेशन ऑफ Benzene है, वो है हमारा सोडा लाइम प्रोसेस। जैसे हमारे पास sodium salt of benzoic acid ले लिया हमने और इसमें यूज किया NaOH and calcium oxide and heat, तो डीकार्बोक्सिलेशन होके क्या बन जाएगा, ये Benzene बन जाएगा। यानी इसमें से नेट CO2 निकल के Benzene बन जाएगा। तो बहुत फेमस मेथड है इसमें, मतलब इसको कई बार ऐसे हंसते हुए ऐसे बोलते हैं, चूना रिएक्शन भी बोलते हैं, चूना, यानी आपने sodium salt of benzoic acid को चूना लगा दिया तो वो Benzene में कन्वर्ट हो गया। अब ये बताओ कि अगर मैं आपको डाई कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट ले लूं, ये है हमारा टेरिथैलिक एसिड, तो टेरिथैलिक एसिड का सॉल्ट में NaOH calcium oxide और हीट करें, डीकार्बोक्सिलेशन, ये क्या बनेगा हमारा, बनेगा Benzene. ठीक है, तो एक और मेथड हो गया ये from soda lime process. Next है हमारा, ये हम जनरली यूज कम करते हैं। आप क्या करो, जैसे साइक्लोहेक्सीन में अगर अपन यूज करें सेलेनियम, सल्फर या पीडीसी एंड हीट, तो ये बना लेता है Benzene और साथ में इवॉल्व करता है एच टू गैस। तो बेसिकली क्या किया हमने, इसमें एच टू निकाल दिया है ना, ये यहां से एच डॉट एच डॉट, जैसे ये एच टू निकाल के पाई बॉन्ड बनाया, ये एच डॉट, ये एच डॉट, एच टू निकाल के पाई बॉन्ड बनाया, तो इसको हम क्या कहेंगे, it is known as dehydrogenation.
Dehydrogenation reaction. अब बताओ डीहाइड्रोजनेशन का मतलब क्या? Removal of H2, H2 निकालना है ना, तो इस तरीके का H2 निकाल के Benzene बना सकते हो। अगर हमारे पास डाइंस है, इसमें भी आप सेलेनियम या सल्फर या पीडीसी हीट करो, ये एरोमेटाइज कर देगा, ये बना लेगा Benzene, साथ में निकल जाएगा H2। Okay, तो ये हो गया हमारा sixth method of preparation of benzene. तो कुछ दूसरे एरोमेटिक कंपाउंड की प्रिपरेशन बताऊंगा, है ना, ठीक है। कई बार Benzene के अलावा दूसरे भी एरोमेटिक कंपाउंड के बारे में पूछ लेते हैं। तो how will you prepare pyrrole? आपको पायरॉल बनाना है, तो दो मोल एसिटिलीन के, पायरॉल मतलब क्या? Five member ring having nitrogen, तो ये बन गया पायरॉल, ठीक है। तो क्या आप बता सकते हो कि मैं यहां पे क्या ऐड करूं कि वो पायरॉल बन जाए? दो मोल एसिटिलीन के बीच में क्या ऐड करूं कि पायरॉल बन जाए? वीडियो पॉज करो और कमेंट बॉक्स में आंसर लिखो अपना। इसमें आपको यूज करना है अमोनिया। जैसे आप अमोनिया यूज करोगे H2 निकल के ये कन्वर्ट हो जाएगा पायरोल में, यानी ये कौन सा कंपाउंड बना? Heterocyclic aromatic compound. नेक्स्ट देखते हैं, अभी मैंने आपको पायरोल बनाया था, है ना, अब हमको बनाना है सिक्स मेंबर रिंग नाइट्रोजन, यानी हमको क्या बनाना है? पिरिडीन। तो बताओ आप पिरिडीन कैसे बनाओगे? आपको बताना मैं क्या रिएजेंट डालूं कि ये पिरिडीन बन जाए। चलो मैं आपको हिंट देता हूं, दो मोल तो आपको ऐड करने हैं एसिटिलीन के, तीसरा कौन है यहां पे? तीसरा कौन होगा दो मोल एसिटिलीन के अलावा जिससे कि पिरिडीन बन जाए? पॉज करके सोचो, वीडियो पॉज करो और सोचो तीसरा क्या है। तीसरा आपको डालना पड़ेगा HCN। अगर आप HCN डालते हो वो सेम ऐसे ट्राइमराइजेशन होके क्या बन जाएगा? पिरिडीन। ये अगेन हेट्रोसाइक्लिक एरोमेटिक बन गया। ये हमारा एट्थ प्रिपरेशन हो गया। नेक्स्ट प्रिपरेशन करते हैं। नेक्स्ट हम बनाना है हमको थायोफीन। तो दो मोल एसिटिलीन, इसको हीट करना है और आपको बनाना है थायोफीन। तो बताओ इसमें क्या ऐड करें, ये एसिटिलीन में क्या ऐड करें कि थायोफीन बन जाए? यहां पे मिसिंग रिएजेंट क्या होना चाहिए?
बोलो। तो यहाँ पे क्या ऐड कर सकते हैं? सल्फर। अगर हम सल्फर ऐड करेंगे, एच टू एस भी ऐड कर सकते हो, तो क्या बन जाएगा हमारा थायोफीन। यानी ये भी कैसा कंपाउंड बना हमारा? Heterocyclic aromatic compound. अब मैं आपको एक special preparation of aromatic compound बता रहा हूं, है ना, special preparation of aromatic compound बता रहा हूं, इसको आप अच्छे से याद रखना। इसका मैकेनिज्म जो है ना वो हम एरोमेट, अ, एल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन में डिस्कस करेंगे। इस पर बहुत बार क्वेश्चन आ गया JEE में, आप ये ध्यान रखो। टू फाइव हेक्सेन डाइओन, इसमें जब एमोनिया डाल के हीट करते हैं तो ये बन जाता है हमारा पायरोल। इसका पूरा प्रॉपर मैकेनिज्म है जो अपन एल्डिहाइड कीटोन में डिस्कस करेंगे। इसको नूरपाल सिंथेसिस भी बोलते हैं, तो आप इसको एक ऐसे याद कर सकते हो, केपी सिंथेसिस, है ना। अब आपको क्या करना है कि इसी में अगर मैं ऐड करूं P two S five and heat, तो क्या बन जाएगा? एस फाइव में हीट करोगे तो ये बन जाएगा सल्फर। इसी में अगर मैं ऐड करूं P two O five and heat, P two O five is a dehydrating agent, तो इसका टॉटोमर बन के वाटर निकाल लो, तो ये क्या बन जाएगा हमारा फ्यूरेन, फ्यूरेन डेरिवेटिव, ठीक है। ये स्पेशल प्रिपरेशन है जो आपको याद रखनी है। मैकेनिज्म कहां डिस्कस करेंगे हम? एल्डिहाइड कीटोन में। अब ये जितने भी प्रिपरेशन हम लोगों ने की है ना अभी, इसका सबका एक फ्लैश कार्ड है जो इसी लेक्चर के साथ आप अटैच्ड है। आप उस फ्लैश कार्ड को डाउनलोड कर लो, फिर आपको क्या करना है, उसको प्रिंट करना है, और फिर आपको क्या करना है, उसको पेस्ट करना है। पेस्ट कहां करना है आपको? जहां आप पढ़ते हो, अपने जो स्टडी रूम है उसमें दीवार पे कहीं ऐसी जगह पे लगाओ जहां आपको ये रोज दिखे। तीन चार बार आप देख लोगे ना उस फ्लैश कार्ड को कि प्रिपरेशन ऑफ Benzene का फ्लैश कार्ड ये है, तो आपको सारे प्रिपरेशन एकदम टिप्स पे याद रहेंगे अच्छे से। एक काम तो ये करना है। दूसरा, इस पे प्रिपरेशन ऑफ Benzene पे एक सॉन्ग भी है, सॉन्ग का लिंक दे रखा है, उस सॉन्ग को आप डाउनलोड कर लो और कुछ दिन के लिए हो सके तो रिंगटोन बना लो, ठीक है। तीन चार दिन रखो, तीन चार दिन जैसे रिंगटोन रखो तो आपको एक एक प्रिपरेशन बहुत अच्छे से याद हो जाएगी। और कई बार क्या होता है कि बहुत सारी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन होती है, उसमें से एक छोटी सी चीज से पूरी रिएक्शन सॉल्व हो जाती है। तो इसी तरीके से प्रिपरेशन ऑफ Benzene किया, फिर हम आगे करेंगे रिएक्शन ऑफ Benzene. आप लोगों ने प्रिपरेशन ऑफ Benzene का वीडियो देखा होगा, और ये फ्लैश कार्ड जो है ये आपको रूम के अपने दीवार पे चिपकाना है और उसको देखना है, ठीक है। चलो, अब आपने अगर अच्छे से प्रिपरेशन ऑफ Benzene को देख लिया है, उसको अच्छे से याद कर लिया है, तो अब इस क्विज को अटेम्प्ट करना है।
अब मैं जो क्विज दे रहा हूं उस क्विज को आपको अपने पेपर में आंसर लिखने हैं और फिर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखने हैं कि आपने कितने करेक्ट किए। ठीक है, ओके, आगे बढ़े। तो ये पहला क्वेश्चन है कि X mole of acetylene passes through iron tube to give benzene, तो वैल्यू ऑफ एक्स। तो क्या आंसर होगा इसमें? जैसा हमने पढ़ा था इसका आंसर होगा थ्री। ये थ्री मोल होते हैं ना, थ्री मोल एसिटिलीन के जब पास करते हैं तब हमारे पास Benzene बनता है। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ? Three mole of acetylene. Second question, अगर हम प्रोपाइन की रिएक्शन करें आयरन ट्यूब से पास करें तो what is the product? A और बी दो ऑप्शन है, आपको एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो क्या करेक्ट आंसर होगा? बी। और इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मेसिटिलीन। जो हमने मैकेनिज्म लिखा है ना, सेम मैकेनिज्म से प्रोसीड करोगे तो मेसिटिलीन बन जाएगा। मेसिटिलीन के बारे में एक और खास बात है, it is the most stable trimethyl benzene. जितने भी ट्राईमिथाइल Benzene के आइसोमर्स बनते हैं उसमें सबसे स्टेबल होता है मेसिटिलीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो एल्काइन को कन्वर्ट करना है Benzene में, तो मिसिंग ट्यूब क्या है? आयरन ट्यूब या रबर ट्यूब? तो करेक्ट आंसर क्या है? Iron tube. Next question, alkane react with Cr2O3 to give A, in Al2O3 to give benzene. तो कौन से एल्केन की रिएक्शन से ये Benzene बनता है? ठीक है, ए ऑप्शन है नॉर्मल हेक्सेन, बी ऑप्शन है नॉर्मल ऑक्टेन। तो which is the correct answer? Correct answer is normal hexane. अच्छा, आपको यह भी सोचना है कि वो इनकरेक्ट क्यों है। अगर अपन नॉर्मल ऑक्टेन लेंगे in place of normal hexane, अगर आप नॉर्मल ऑक्टेन लेंगे तो व्हाट आर द प्रोडक्ट्स, क्या क्या प्रोडक्ट बनेंगे? तब बनते थे हमारे जाइलीन्स एंड इथाइल Benzene. अगर आपने ऑक्टेन ले लिया तो क्या बनेंगे? ऑर्थो मेटा एंड पैराजाइलीन, और प्लस क्या बनता है? इथाइल Benzene. ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा हमारा? ए। चलो, what is the product when normal heptane react with Cr2O3 Al2O3 से क्या बनेगा? तो नॉर्मल हेप्टेन से क्या बनता है? नॉर्मल हेप्टेन से बनता है हमारा टोलिन। सेवन कार्बन है ना, सेवन कार्बन से टोलिन, और नॉर्मल हेक्सेन से क्या बनता है अपना? Benzene.
तो what is the missing reagent? Normal hexane को कन्वर्ट करना है Benzene में, तो जिंक या C R two O three L two O three. तो अभी हमने पढ़ा था C R two O three L two O three. How will you convert phenol to benzene? आपको फिनॉल को कन्वर्ट करना है Benzene में, तो what is the missing reagent? कैसे करते हैं? करेक्ट आंसर है इसका जिंक, ZnO बन जाएगा, रिडॉक्स रिएक्शन हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमको कन्वर्ट करना है बीडीसी Benzene डाइजोनियम क्लोराइड को Benzene में, तो what is the missing reagent? तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? दो तरीके से कर सकते हैं। इसमें करेक्ट आंसर है इथेनॉल और एस थ्री पी ओ टू, है ना। अब इसका मैकेनिज्म कैसे था? ये है हमारा बीडीसी। अब कैसे लिखेंगे इसमें? यहां से सी डबल बॉन्ड ओ बनेगा और H माइनस रिलीज होगा, यानी हाइड्राइड का ट्रांसफर हुआ। तो हमारे पास बन गया ये Benzene, है ना, plus C double bond O बना, यहां से H प्लस निकल गया, ये HCl बन गया, प्लस N2 बन गया और प्लस ये बन गया एल्डिहाइड। तो साथ में क्या बनेगा इसके? C H three C H O. Okay, ये वाला नोट कर लो आप, मैकेनिज्म को भी नोट कर लो अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हम इस बेंजोइक सॉल्ट, इस कार्बोक्सिलिक एसिड के सॉल्ट को अगर हम सोडा लाइम प्रोसेस में डाल रहे हैं तो व्हाट इज द प्रोडक्ट, क्या करेक्ट आंसर है? तो इसका हम सोडा लाइम प्रोसेस करेंगे, आंसर सोच लो आप। इसका सोडा लाइम करेंगे तो यहां से CO2 निकल जाएगा, तो हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा? प्रोडक्ट बनेगा टोलिन। Benzene कब बनता? अगर ये मिथाइल नहीं होता तो Benzene बनता। Next question, what is the product when 2 mole of acetylene plus ammonia are heated? Alkyne और अमोनिया को हीट करेंगे तो क्या होगा? इससे क्या बनेगा हमारे पास? ए। इसका मैकेनिज्म भी हमने डिस्कस किया था। ये एसिटिलीन है और साथ में अमोनिया है, तो सेम ऐसे साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनाएंगे और इससे क्या बन जाएगा हमारे पास? पायरोल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ? टेंथ का करेक्ट आंसर हुआ पायरोल।
Next, when this diketo react with ammonia, ये मैंने आपको स्पेशल एग्जांपल लिया था, तो बताओ व्हाट इज द प्रोडक्ट। ये भी एरोमेटाइज हो जाएगा, तो एरोमेटाइज होके क्या बनेगा, पायरोल, 5 मेंबर रिंग पायरोल बन जाएगा। इसका मैकेनिज्म हम एल्डिहाइड कीटोन चैप्टर में देखेंगे और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे से अभी लर्न कर लो, फिर आगे मैकेनिज्म भी देखेंगे, ठीक है। तो अब आपने प्रिपरेशन ऑफ Benzene पढ़ लिया, उस पर क्विज कर लिया, तो आपका एक कॉन्सेप्ट अच्छा हो गया। कौन सा कॉन्सेप्ट अच्छा हो गया? अगर आपके 11 में से आउट ऑफ 11 अगर आपके 8 से और 8 से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं तो इसका मतलब है आपने बहुत अच्छा किया है, और 11 के 11 आपने किए हैं, दिस मींस एक्सीलेंट। तो आपने कितने करेक्ट किए हैं वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो, ठीक है। और साथ में अगर आपने पूरा क्विज अटेम्प्ट किया तो डन जरूर लिखो, आपको डन लिखना है, और कितने करेक्ट किए हैं वो ऑप्शनल है, वो चाहे लिखो तो नहीं लिखो, लेकिन क्विज अटेम्प्ट किया है तो डन जरूर लिखो। चलो भाई, तो अब आप लोगों ने प्रिपरेशन ऑफ Benzene पर अच्छे से पढ़ लिया है ना, और उससे आपको दूसरा आपने क्या पढ़ लिया, उसके क्विज भी कर लिया। अब मैं आपको Benzene की रिएक्शंस बताता हूँ, है ना, बेसिक रिएक्शंस बताता हूँ। तो Benzene जो है ना हमारा, वो एक एरोमेटिक मॉलिक्यूल है। तो अगर आप Benzene में इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करते हो, जैसे कोई इलेक्ट्रोफाइल बना ना, चार्ज कभी अकेला नहीं होता, प्लस के साथ माइनस होता है हमेशा। तो यहाँ पे Benzene पे क्या होगा, हमारे पास H की जगह पे E लग जाएगा और साथ में ये HY बन गया। तो बताओ ये टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सी हुई है ना भाई, ये एरोमेटिसिटी मेंटेन करना चाहेगा ना, तो टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सी हुई, इस H की जगह पे E आ गया, H की जगह पे E आ गया मतलब सब्स्टिट्यूशन हुआ, और किसने सब्स्टिट्यूट किया, इलेक्ट्रोफाइल ने। तो इसको हम क्या बोलते हैं, electrophilic aromatic substitution, electrophilic aromatic substitution, ठीक है। चलो इसको, इसका मैकेनिज्म डिस्कस करते हैं। तो आपको Benzene की रिएक्शन में सिर्फ इलेक्ट्रोफाइल बनाना है। एक बार अगर आपने इलेक्ट्रोफाइल बनाया, सपोज करो आपका इलेक्ट्रोफाइल NO2 बन गया, तो H की जगह पे NO2 आ जाएगा। सपोज करो आपको इलेक्ट्रोफाइल R प्लस बन गया, तो H की जगह पे R आ जाएगा। सपोज करो आपका इलेक्ट्रोफाइल बन गया हमारा हैलोजन प्लस, तो H की जगह पे हैलोजन आएगा। सपोज करो आपका इलेक्ट्रोफाइल बन गया असाइलियम आयन, तो H की जगह पे R आ जाएगा, ये असाइलियम आयन आ जाएगा। तो बस ये इलेक्ट्रोफाइल जनरेट करने, एक बार इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया तो उसके बाद क्या होगा, इसके अंदर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी, ठीक है। तो पहले मैं एक बार मैकेनिज्म बताता हूं, फिर आपको बताता हूं कैसे इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होते हैं, ताकि आप मैकेनिज्म लिखेंगे। थोड़ा मैकेनिज्म की प्रैक्टिस करते हैं पहले, ठीक है। चलो मैकेनिज्म कैसे होता है, हमारा Benzene जो है ना, benzene is a nucleophile, benzene nucleophile है और Benzene में ऑल कार्बन आर sp2 hybridise. ये पी ऑर्बिटल है, ये एक प्लेनर मॉलिक्यूल है, प्लेनर है ना, इसमें electron density above the plane है, बिलो द प्लेन है, पाई बॉन्ड होगा ना ऐसे, pi bond above the plane, below the plane. तो हमारा जो इलेक्ट्रोफाइल होगा वो कैसे अटैक करेगा? अटैक करेगा अबव द प्लेन। ये समझ में आ रहा है आपको? इलेक्ट्रोफाइल का अटैक अबव द प्लेन कर सकते हैं, बिलो द प्लेन। एक बार हम अटैक करेंगे अबव द प्लेन, कहीं भी अटैक कर सकते हो वैसे, ऑल कार्बन आइडेंटिकल। तो अबव द प्लेन अटैक करेंगे तो क्या होगा? ये बनेगा सिग्मा कॉम्प्लेक्स ऐसे, ठीक है। अब आपको समझाने के लिए मैं ऐसा समझा देता हूं, देखो ऐसा होता नहीं है जैसा मैं बताने जा रहा हूं। पाई बॉन्ड को ब्रेक कर दो, पाई बॉन्ड को ब्रेक किया, ये माइनस एंड प्लस बन गया। मैंने पाई बॉन्ड को ब्रेक करके माइनस प्लस बनाया, इस माइनस ने अटैक किया, ये बन गया, ठीक है। ऐसे ब्रेक नहीं होता है, साइमल्टेनियसली होता है, आपको एक्सप्लेन करने के लिए बनाया, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, इस कार्बन और ई इलेक्ट्रोफाइल के बीच सिग्मा बॉन्ड बना, तो इसका नाम क्या है? सिग्मा कॉम्प्लेक्स। और ये एरोमेटिक रिंग पे पॉजिटिव चार्ज है, it is also known as arenium ion, और सिग्मा कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं, अरेनियम आयन भी बोलते हैं, and it is also known as Wheland intermediate. इसका नाम व्हीलैंड इंटरमीडिएट भी है, ठीक है। अब बताओ नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये जो हमारा Y माइनस है, it will abstract this alpha H, alpha H abstract करेगा और ये सिग्मा बॉन्ड यहां आएगा, है ना। Y माइनस कैसे काम कर रहा है, बेस की तरह। तो इससे क्या क्या बना हमारे पास, H की जगह पे E आ गया, प्लस बना हमारा HY, ठीक है। और इंटरमीडिएट में क्या कार्बोकैटायन बन रहा है, कार्बनायन, तो हम क्या कहेंगे, कार्बोकैटायन। टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सी होती है, ये कौन सी रिएक्शन है, it is a electrophilic substitution reaction, या इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं सब्स्टिट्यूशन इलेक्ट्रोफिलिक, एस ई। एस ई का मतलब क्या, सब्स्टिट्यूशन इलेक्ट्रोफिलिक, ठीक है। अब आपको इलेक्ट्रोफाइल बनाना है, इलेक्ट्रोफाइल बना सिग्मा कॉम्प्लेक्स और ये बन गया। कितने स्टेप की रिएक्शन हुई Benzene से यहाँ, नंबर ऑफ स्टेप कितने हुए, दो स्टेप। हमको ये पूछा जाएगा कि ये जो कॉम्प्लेक्स है ये एरोमेटिक है, एंटी है, नॉन है। तुम देखो ये वाला कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज है, sp3 हाइब्रिडाइज होने का मतलब ये कैसा इंटरमीडिएट है, सिग्मा कॉम्प्लेक्स जो बना है it is a non aromatic, ये समझ में आ रहा है, ठीक है ना। अब देखो, अब मेन चीज क्या है, बस एक ही डाउट है, इलेक्ट्रोफाइल बना लेंगे, रिएक्शन करेंगे। हमारा डाउट है कि ये एरोमेटिक है, ये नॉन एरोमेटिक है, ये बना क्यों, ये नॉन एरोमेटिक क्यों बना, कहां से इसको एनर्जी मिली। अगर मैं इसका प्रोफाइल बनाऊं ना, एनर्जी डायग्राम, तो पहले एनर्जी दिया, सिग्मा कॉम्प्लेक्स बना, ऐसे रिएक्शन हुई है। यहां पे कौन है हमारा Benzene, यहां पे कौन है हमारा सिग्मा कॉम्प्लेक्स, ऐसे एनर्जी डायग्राम है इसका, ठीक है। और यहां बन गया हमारा प्रोडक्ट, थोड़ा ऊपर बनाएंगे हम लोग, यहां बन गया प्रोडक्ट, यहां सिग्मा कॉम्प्लेक्स। तो अब मेन मुद्दे की बात यह है कि भाई ये Benzene से नॉन एरोमेटिक बन रहा है, ये ड्राइविंग फोर्स कहां से आ रहा है, ये रिएक्शन होने का क्या रीजन है, क्यों हम एरोमेटिक से नॉन एरोमेटिक बना रहे हैं, क्यों हम स्टेबल से अनस्टेबल बना रहे हैं। तो इसका ड्राइविंग फोर्स क्या है, देखो दो ड्राइविंग फोर्स है। Driving force of sigma complex formation is, sigma complex formation का ड्राइविंग फोर्स क्या है, पहला bond energy of sigma bond and दूसरा, एक तो सिग्मा बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी हो गई और दूसरा है हाई टेम्परेचर। इसको पढ़ो आप, ये क्लियर हो गया तो हमको समझ में आएगा कि हम सब कर क्यों रहे हैं, ये रिएक्शंस क्यों कर रहे हैं। देखो अभी मैंने आपको क्या बोला, यहां पे कौन सा बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, ये ब्रेक कौन सा हो रहा है, पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, पाई बॉन्ड टूट रहा है, और बन कौन सा बॉन्ड रहा है, ये बॉन्ड बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो रहा है। तो ये बताओ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कौन सा होता है, पाई बॉन्ड होता है या बताओ सिग्मा बॉन्ड होता है, कौन सा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है बताओ, बोलो। सिग्मा बॉन्ड होता है ना। तो इससे जो एनर्जी निकलेगी ना वो क्या करेगी, इस Benzene को सिग्मा कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट कर देगी, यानी ये एक्टिवेशन एनर्जी को अचीव करवा देगी। तो सिग्मा बॉन्ड एनर्जी से फॉर्मेशन की वजह से ये Benzene से ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनता है। सपोज करो इतनी एनर्जी नहीं मिली, यहाँ पर कोई ग्रुप लगा है, कैटायन को अनस्टेबल कर रहा है, तो उस केस में क्या होगा, we have to increase the temperature, high temperature, temperature बढ़ाने पड़ेंगे आपको। तो टेम्परेचर से जो एनर्जी मिलेगी वो क्या करेगी, Benzene को सिग्मा कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट कर देगी। तो ये दो चीज समझे आप, bond energy and high temperature, ठीक है। और हमारा Benzene की रिएक्शन में बिल्कुल इजी है, बस इलेक्ट्रोफाइल बनाना है, इलेक्ट्रोफाइल बनानी और फिर रिएक्शन कंप्लीट हुई। तो शुरू करें, मैं आपको कुछ बेसिक मैकेनिज्म बताता हूं। जैसे हम करते हैं हैलोजिनेशन, हैलोजिनेशन ऑफ Benzene कैसे करेंगे बताओ। ये हमारा Benzene है, या यूज करें C L two A L C L three, या यूज करें B R two F E, और या यूज करें I two H N O three. तो यहाँ पे क्या बनेगा हमारे पास क्लोरोबेंजीन, यहाँ क्या बनेगा ब्रोमोबेंजीन, यहाँ क्या बनेगा आयोडोबेंजीन। क्लियर है ये? लिखे इसका मैकेनिज्म, तो हम इसका मैकेनिज्म लिखते हैं। C L two react with A L C L three, तो A L C L four minus बनेगा ये C L plus A L C L four minus, है ना। लुईस एसिड है ना, A L C L three Lewis acid है, तो लुईस एसिड क्या करेगा, यहाँ डेल्टा माइनस बनने लगेगा, डेल्टा प्लस बनने लगेगा, इल-, अपनी तरफ सी एल माइनस को अट्रैक्ट करेगा। हमारा इलेक्ट्रोफाइल बन गया, इलेक्ट्रोफाइल बन गया मतलब मैकेनिज्म खत्म हो गया। कैसे कि न्यूक्लियोफाइल कौन है, Benzene, हमारा इलेक्ट्रोफाइल कौन है, सी एल प्लस, इस पे अटैक करके क्या बनाएंगे, सिग्मा कॉम्प्लेक्स, ये बन गया क्लोरोबेंजीन। अब इसको एरोमेटिक कौन बनाएगा फिर से, A L C L four minus, तो C L minus abstract H, और ये बॉन्ड बनेगा, ये बन गया हमारा chlorobenzene plus S C L plus A L C L three. ये कौन सी रिएक्शन हुई, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। ये समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब बी आर टू एफ ई का मैकेनिज्म कैसे होगा, पहले क्या होगा, thrice of B R two twice of F E, react करके क्या बनाएंगे, twice of F E B R three. F E B R three is prepare as a C two. C two का मतलब क्या होता है, एज ए इंटरमीडिएट। ये एज ए इंटरमीडिएट बनाना है हमको, है ना। अब ये एज ए इंटरमीडिएट बना, अब इसके बाद क्या होगा next, benzene B R two and F E B R three. तो ये बी आर माइनस लेगा तो यहाँ क्या बनेगा, डेल्टा प्लस Benzene का अटैक। तो क्या बनेगा बताओ, डायरेक्ट लिख दूं मैं या पहले ऐसे बनेगा सिग्मा कॉम्प्लेक्स, साथ में बनेगा F E B R four minus, B R minus लेगा एच, तो एच लेगा तो ये बनेगा ब्रोमोबेंजीन। तो लिखने में दिक्कत हो रही है कुछ, plus F E B R three. समझे आप? ठीक है ना, बस आपको इलेक्ट्रोफाइल बनाना है। और एच एन ओ थ्री के केस में क्या है कि आई टू का बॉन्ड इतना वीक है कि सीधा आई टू अटैक करेगा, Benzene आई टू पर अटैक करके निकल जाएगा, ये क्या बनेगा, एच आई। अब हो क्या रहा है कि एच आई स्ट्रॉन्ग एसिड है, आयोडीन का बॉन्ड वीक है, तो ये रिएक्शन रिवर्स हो जाएगी कि अगर H प्लस ने अटैक किया, आई प्लस निकला तो वापस यही बन जाएगा। तो H N O three is oxidising agent. इसका रोल क्या होता है, it oxidizes the I two formed in the reaction. H I को ऑक्सीडाइज, आई टू, एच आई को ऑक्सीडाइज कर देता है। तो अगर H N O three H I को ऑक्सीडाइज कर देगा, यानी रिएक्शन हमारी किस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी, फॉरवर्ड में शिफ्ट हो जाएगी। तो आई टू का बॉन्ड वीक है तो आपको लुईस एसिड की यहाँ जरूरत नहीं है, है ना। और एच एन ओ थ्री का रोल क्या है, एच आई को ऑक्सीडाइज कर देगा आई टू में, ताकि हमारी रिएक्शन आगे शिफ्ट हो जाए। अगर एच आई वहाँ रहा तो एच आई रिएक्ट करके वापस Benzene बना लेगा, ठीक है। तो ये क्या हो गई हमारी हेलोजिनेशन। आगे बढ़े, मैं आपको बेसिक मैकेनिज्म बताना चाह रहा हूं। नेक्स्ट है हमारा नाइट्रेशन। नाइट्रेशन किसका, Benzene का। आप Benzene में ऐड करो H N O three H two S O four mixed acid, या यूज करो concentrated H N O three alone, या यूज करो आप N O two F and B F three, या यूज करो H N O three acetic anhydride, है ना, या यूज करो N two O five. N two O five भी क्या बनाता है बताओ, N O two plus and N O three minus. तो इससे क्या बन जाएगा हमारे पास, नाइट्रोबेंजीन। कौन सी रिएक्शन है, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। इसका मैकेनिज्म कैसे होगा, जैसे एक मैकेनिज्म एक्सप्लेन करता हूं मैं, H N O three H two S O four. सबसे पहले ये बताओ H N O three strong acid है H two S O four, H two S O four is stronger acid than H N O three. तो पहले क्या होगा, एच टू एस ओ फोर का एच प्लस और एच एन ओ थ्री का ओ एच रिएक्ट करके क्या बनाएँगे बताओ, N O two plus water H S O four minus, ठीक है। इसमें और एच टू एस ओ फोर डालना पड़ता है, तो एच टू एस ओ फोर इससे रिएक्ट करके क्या बनाता है, H three O plus and H S O four minus. यानी नेट रिएक्शन क्या हुई, H N O three react with 2 mole of H2SO4 to give NO2 plus H three O plus and twice of H S O four minus. ये नेट रिएक्शन हुई, ठीक है। ऐसा क्यों किया, अभी मैकेनिज्म एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। अब हमारा NO2 बन गया ना, NO2 बन गया मतलब आगे का मैकेनिज्म कैसे होगा? एक बार NO2 बनने के बाद का मैकेनिज्म क्लियर है ना अपने को। NO2 is a electrophile, फिर Benzene का होगा अटैक, तो ये बन गया cation, sigma complex, HSO4 minus लेगा H plus, तो ये बन गया हमारा नाइट्रोबेंजीन प्लस H2SO4, ठीक है। अब इसमें देखो दो तीन खास बातें हैं। पहली खास बात यह है, पहली बात तो यह है कि इस रिएक्शन में आयोटा कितना है, what is the want of factor, direct question पूछ सकता है neet के अंदर, want of factor iota. Want of factor क्या होता है, कितना आयंस बने। इसमें H2SO4 है ना, मोल्टन होता है प्योर फॉर्म में, तो आप H2SO4 तो मोल्टन है तो प्योर फॉर्म में, यानी इसकी कंसंट्रेशन ज्यादा है, इसको छोड़ दो। ये HNO3 जो है ना, ये एक HNO3 से रफली कितना आयंस बन रहे हैं, चार, NO2, H3SO4 और ट्वाइस ऑफ HSO4, तो एक से चार बन रहे हैं। इसका वांट ऑफ फैक्टर होता है अप्रोक्सीमेटली 3.8, ये आप याद कर लो अच्छे से, है ना। स्लाइटली 4 है, 4 के आसपास होता है, इक्विलिब्रियम है तो स्लाइटली 4 से कम है, तो 3.8 होता है वांट ऑफ फैक्टर। पूरा 4 क्यों नहीं है, because incomplete protonation of water. तो आपको पहली चीज ये याद रखनी है इसके अंदर कि नाइट्रेशन ऑफ Benzene में वांट ऑफ फैक्टर कितना है, 3.8। दूसरा ये याद रखना है, in this reaction H2SO4 is a acid and HNO3 act as a base. HNO3 base का रोल प्ले करता है, HNO3 strong acid है, किसी रिएक्शन में कैसे प्ले करेगा वो डिपेंड करेगा, समझ रहे हो ना भाई। होता ना गली में एक छोटा सा, मतलब छोड़, मान लो एक मोहल्ला है, उसके अंदर एक गुंडा है, तो अपन ये कहेंगे मोहल्ले का सबसे बड़ा गुंडा है एकदम, है ना, ऐसा होता ना कि मोहल्ले का गुंडा है भाई। लेकिन अगर वो कोई इंटरनेशनल गैंग या इंटरनेशनल गुंडे के सामने जाता है तो वो कैसे बिहेव करता है, उसके सामने तो यस सर यस सर करता है ना वो। तो इसका मतलब ये हो गया कि बड़ा गुंडा कौन हुआ, इंटरनेशनल वाला। छोटा गुंडा जो है वो आम आदमी की तरह बिहेव करेगा, रिलेटिव होता है। तो वैसे ही HNO3 हमारा बेस है, किस रिएक्शन में, when mixed acid में। अदरवाइज ऐसे मैं पूछूँ what is HNO3, तो हमारा आंसर क्या होगा, HNO3 is acid. H2SO4 क्या है, एसिड। किसी रिएक्शन में क्या रोल प्ले करेगा वो डिपेंड करेगा। जैसे वो गली का गुंडा सब गुंडों के बीच में, इंटरनेशनल गुंडों के बीच में कैसे बिहेव करेगा, आम नागरिक की तरह, है ना, उसका बिहेवियर। वैसे वो गली में क्या करता है, वो गली का गुंडा है, ठीक है। एग्जाम्पल ठीक है ना, ठीक है, कुछ गड़बड़ हो गई तो बता देना। चलो, और NO2 electrophile का नाम क्या है, it is also known as nitronium ion.
ये नियम जो होता है ना, नियम, देखो नियम क्या होता है, अगर कहीं पे NO2 बन रहा है तो नाइट्रोनियम आयन, कहीं पे NO बन रहा है तो नाइट्रोसोनियम आयन, कहीं पे X प्लस बन रहा है तो हेलोनियम आयन, कहीं पे H3O प्लस बन रहा है हाइड्रोनियम आयन, है ना। तो पॉजिटिव चार्ज जैसे R प्लस बन रहा है, कार्बन पे प्लस यानी कार्बोनियम, डायजो पे प्लस, इसका नाम क्या होगा बताओ, डायएजोनियम आयन। समझ में आ रहा है? Nitronium, nitrosonium, halonium, hydronium, carbonium, diazonium ion, ठीक है। बड़े आगे बढ़े, ठीक है। तो मैंने आपको दो मैकेनिज्म बताए, हेलोजिनेशन का बताया, नाइट्रेशन का बताया। फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन को मैं पूरा अलग से बताऊंगा ना, इसका अगला लेक्चर अलग से लूंगा। फ्रिडल क्राफ्ट बहुत बड़ी और इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, तो उसका मैं अलग से पूरा स्पेसिफिक लेक्चर लूंगा आप फ्रिडल क्राफ्ट का, ठीक है। अभी मैं आपको Benzene की कुछ समरी वाली रिएक्शंस बता देता हूँ। चलो एक दो मैकेनिज्म और एक दो इंपॉर्टेंट रिएक्शन और है। एक ये था ना अपनी गेटरमैन कोच, एनसीईआरटी में भी दिया और काफी इंपॉर्टेंट है गेटरमैन कोच। कोच मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड, जहां भी आ जाए मतलब carbon monoxide. Benzene react with carbon monoxide and HCl in presence of AlCl3, तो क्या बनेगा बताओ, H प्लस और ये है हमारे पास CO plus and AlCl4 minus. H plus की रिएक्शन से अभी क्या बनेगा हमारे पास HCO प्लस, और है Benzene, Benzene पे attack, benzene react with electrophile, ये बन गया प्लस, और फिर AlCl4 माइनस Cl माइनस लेगा, तो क्या बना, Benzene से क्या जाते हैं हम, बेंजल्डिहाइड। देखो Benzene है ना, एक न्यूक्लियोफाइल होता है, एक रिएक्शन में खास बात होती है, जैसे न्यूक्लियोफाइल होता है ना तो वहां पे इलेक्ट्रोफाइल बहुत आसानी से बनते हैं, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल रिएक्ट कर जाते हैं, और ऐसे रिएक्शन में अगर न्यूक्लियोफाइल है तो वहां पे इलेक्ट्रोफाइल बनेंगे, और इलेक्ट्रोफाइल है तो वहां न्यूक्लियोफाइल बनेंगे। तो मैं ऐसे समझ सकते हो, जैसे मान लो कहीं एसिड डाला है तो वहां पे बेस बनेगा और रिएक्ट कर जाएगा, तो एसिड के साथ में बेस डालने पे बहुत इजीली रिएक्शन होगी, ऐसे बेस के सामने एसिड डालने पे बहुत इजीली रिएक्शन होगी। तो हमारा रोल क्या होता है कि एक न्यूक्लियोफाइल है तो हम एक ऐसी कंडीशन प्रोवाइड कराते हैं कि वो इलेक्ट्रोफाइल बन जाए, तो वो रिएक्ट कर जाएगा उसके अंदर, ठीक है। तो एक बार थोड़ा समरी करें, फ्रिडल क्राफ्ट नेक्स्ट लेक्चर में अलग से डिस्कस करेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बड़ा टॉपिक है वो, ठीक है। तो चलो एक बार समरी लगाते हैं Benzene की रिएक्शन की समरी। तो तैयार हो क्विक क्विज के लिए? क्वेश्चन पढ़ लो, सारे क्वेश्चन मेजोरिटी ऑफ करेक्ट होने चाहिए, एक बार पढ़ लो इसको अच्छे से, ठीक है। और ये भी लिखना है प्रिपरेशन ऑफ Benzene में कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए, इसमें कितने करेक्ट हुए, आपको लिखना है कमेंट बॉक्स के अंदर। चलो पहला बताओ, Benzene अंडरगो कौन सी रिएक्शन है? तो सब्स्टिट्यूशन या एडिशन? हम क्या कहेंगे? सब्स्टिट्यूशन। आप ये नहीं कहोगे सर एच टू मेटल डालता है एडिशन, वो उसकी स्पेशल प्रॉपर्टी है, स्पेशल रिएक्शन है हाई टेम्परेचर प्रेशर की। आपकी मेन केमिकल प्रॉपर्टी क्या है? सब्स्टिट्यूशन। जैसे हमको पूछा जाए कि आदमी क्या खाता है, इंसान क्या खाता है, तो खाना खाता है। आप ये नहीं कहोगे सर एक बार जंगल में फंस गए थे, हमने घास खाई थी तो घास भी खा लेता है, वो तो एक स्पेशल केस है, घास तो घोड़ा खाता है ना भाई, ठीक है ना। Benzene में कौन सी रिएक्शन होती है? Substitution reaction. Intermediate in the reaction is, क्या इंटरमीडिएट होता है? Sigma complex. क्यों सिग्मा कॉम्प्लेक्स? क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल और Benzene के बीच सिग्मा बॉन्ड बनता है। थर्ड, इंटरमीडिएट क्या है? Benzene में रिएक्शन जब होता है सब्स्टिट्यूशन, कैटायन बनता है क्या एनायन? तो Benzene पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करके क्या बनता है? कैटायन। नाइट्रस ऑफ Benzene में इलेक्ट्रोफाइल कौन है? Nitration of benzene electrophile NO2 है, एनओ है? NO2 है ना, नाइट्रोनियम आयन। और Br2Fe के साथ रिएक्शन कराएँगे तो क्या बनेगा बताओ? Bromobenzene. Benzene carbon monoxide HCl AlCl3 से क्या बनेगा? इसे बेंजोइक एसिड या benzaldehyde? Benzaldehyde. Preparation of aldehyde, ये प्रिपरेशन ऑफ एल्डिहाइड में भी यूज होता है। Seventh, carbon monoxide HCl AlCl3 से बन रहा है, इस रिएक्शन का नाम क्या है? गेटरमैन एल्डिहाइड या गेटरमैन कोच? इसका नाम गेटरमैन कोच। कोच मतलब carbon monoxide. Rate of nitration क्या है? रेट मतलब कौन फास्ट नाइट्रेशन में रिएक्ट करेगा, Benzene करेगा या सभी डी लगाएँगे वो करेगा? या इसको मैं ऐसे भी पूछ सकता हूं, देखो C six S six equal to C six D six equal to C six T six, बताओ किसका नाइट्रेशन सबसे फास्ट होगा, इक्वल होगा या डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा? तो इसका आंसर है इक्वल। क्यों? ये आइसोटोप का रोल कब होता है? जब आइसोटोप बॉन्ड ब्रेक करता है, इसको अपन काइनेटिक आइसोटोपिक इफेक्ट बोलते हैं, है ना। तो हमारा आरडीएस क्या है? Rate determining step. Benzene में जो आरडीएस है वो इलेक्ट्रोफाइल का अटैक इज द आरडीएस। ये वाला स्टेप जो है ये है हमारा आरडीएस स्टेप। ये समझ में आ रहा है आपको, है ना? Except, except iodination and sulphonation, ठीक है। तो आयोडीनेशन और सल्फोनेशन के अलावा जो है, उनके अलावा ये क्या होगा? ये इक्वल रेट ऑफ रिएक्शन होगा। S six equal to D six equal to T six. कब? एक्सेप्ट अगर मैं आयोडीनेशन सल्फोनेशन पूछूँगा ना, तब ऑर्डर क्या होगा? तब होगा हमारा C six S six is greater than D six. तो ये याद कर लो, आपके neet के सिलेबस के हिसाब से याद कर लो कि ये ऑर्डर किसके लिए है। ये ऑर्डर है नाइट्रेशन के लिए, ये ऑर्डर है अपने फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन के लिए, असाइलेशन के लिए, क्लोरिनेशन के लिए, ब्रोमिनेशन के लिए, किसके लिए ऑर्डर नहीं है? It is only for iodination and sulphonation. Iodination sulphonation में क्या होगा? ये ऑर्डर होगा, S six is greater than D six. ठीक है, आठ क्वेश्चन हो गए, दो क्वेश्चन मैं और पूछ लूं जाते जाते, फिर मेरी नेक्स्ट क्लास का टाइम हो रहा है, दो क्वेश्चन और पूछ लेता हूं। H N O three act as a base in nitration of benzene, बोलो ट्रू है या फॉल्स है? ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। अगर हम Benzene का नाइट्रेशन करें, H N O three nitration of benzene using mixed acid, ये भी लिखा होना चाहिए, using mixed acid. Mixed acid का मतलब क्या? H N O three plus H two S O four. तो क्या स्टेटमेंट ट्रू है? बोलो यस इट इज ट्रू। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तुम्हारे neet में यार, वो अच्छे लेवल का सवाल पूछना चाहेगा तो ये पूछ लेगा कि H N O three nitration of benzene में क्या है इन मिक्स्ड एसिड, तो उसमें वो बेस का रोल प्ले करेगा। Yes it is true, it is a base. याद है ना, छोटा गुंडा बड़ा गुंडा उस टाइप से। एक और सवाल पूछ लेते हैं, दस हो जाएंगे, है ना। और कौन सा सवाल पूछा तुमसे? नाइट्रेशन ऑफ Benzene हो गया, और कौन सी रिएक्शन की थी? Benzene में अपने सिग्मा कॉम्प्लेक्स बनाया था और फिर एच की जगह पे ई लगाया, नाइट्रेशन किया, उसका सल्फोनेशन किया। ठीक है, हाँ एक लास्ट ये पूछ लेते हैं, चलो। Want Hoff factor in nitration of benzene क्या होता है बताओ? What is want Hoff factor iota in nitration of benzene? क्या वो 3.8 है? ए ऑप्शन। 4.8 है? बी ऑप्शन। क्या करेक्ट है बताओ? नाइट्रेशन ऑफ Benzene की नेट रिएक्शन क्या थी? H N O three plus react with two mole of H two S O four give N O two H S O four minus and H three O plus. H S O four minus के दो मोल है ना, तो एक से चार बन रहे थे तो 3.8, तो या तो 3.8 होगा या फिर वो आपको आंसर क्या दे सकता है, 4, राउंड ऑफ करके 4। ये प्रैक्टिकल एविडेंस है, it is an experimental evidence है ना, नाइट्रेशन ऑफ Benzene का डायरेक्ट सवाल पूछ सकता है आपको। चलिए अब बच गई दो रिएक्शन, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन असाइलेशन, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा अलग से मैं कराऊंगा, तो उसका अलग से एक लेक्चर होगा, Friedel Crafts alkylation and Friedel Crafts acylation. और इसके बाद एक और चीज करेंगे, Benzene पे ग्रुप लगाएंगे तो where is electrophile attack, ortho para पे अटैक करेगा या उसके मेटा पे अटैक करेगा, ये डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो इसको अभी कंटिन्यू करेंगे, एक दो दिन में इसको खत्म करने की कोशिश करेंगे। जितना जल्दी हो जाए उतना मैं जल्दी आपको ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें कराने की कोशिश करूंगा। मेरी ऑफलाइन की क्लासेस भी रहती हैं, उनके अलावा जितना टाइम मिलता है उसमें मैं आपको इसको साथ में कराने की कोशिश करता हूँ। और मेरा neet के बच्चों के लिए स्पेशल Whatsapp ग्रुप भी है, आप उस Whatsapp ग्रुप में कनेक्ट हो सकते हो। Whatsapp ग्रुप के थ्रू मुझे आप डाउट पूछ सकते हो, तो आप Whatsapp ग्रुप में रिक्वेस्ट भेजना, तो डेफिनेटली मैं वेरीफाई करके आपको अपने Whatsapp ग्रुप में ऐड कर लूँगा। होपफुली आने वाले टाइम में, होपफुली क्या, you will definitely become a doctor, एक अच्छे डॉक्टर बनोगे, इस देश की दुनिया की सेवा करोगे, ठीक है ना। डॉक्टर्स का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं भी चाहता हूँ कि मैं भी कुछ डॉक्टर्स लोगों को जानूँ अच्छे से, है ना, मेरी भी जान पहचान होनी चाहिए डॉक्टरों से। भगवान ना करे आपसे मेरा जीवन में कभी कोई काम पड़े, लेकिन जान पहचान तो होनी चाहिए ना भाई, ठीक है। मिलते हैं फिर आगे। जय हिंद, जय भारत।